सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और प्लिक करें बल आइकाउन को हमारी जाने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बिस्मिल्लै रहुनानी रहिमा असलाम लेकों वीवर्स मैं आपका अपने कुकिन चैनल में खुशाम अदीद कहती हूँ अमीद करते हैं आज मैं शमवारी चिकन कड़ाई लेकर हाजिर हुई हूई हूँ लेकिन उससे पहले आपने हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक करन वह यह है जैसा कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं कि इस कड़ाई को बनाने के लिए बहुत ही काम इंग्रीडियन्स रिक्वाइर है चिकन हमने एक केजी लिया है आदा किलो टमाटर अद्रक लसन का पेस्ट एक चमच चांध हरी मिर्चें कटी हुई नमक हस्बे आदा चमच काली मिर्च एक चमच थोड़ा सा हरा दन्या कुटा हुआ पांच से छे अदर्थ हरी मिर्चें साबर और एक कप जो है हम दही इस्तमाल करें चलिए अब हम इसको पकाते हैं यह देखें विवर्स हमने एक कडाई ले लिया उसके अंदर हमने खादा कप ऑईल डाल दिया अब इसी ऑईल में जस्ट हमने अपना चिकन एड करना और इसको हमने वाइप यानकि थलका सा अपना कलर चेंज करेगा तक तक इसको भूनेंगे यह आप देख सकते हैं कि चिकन ने अपना कलर वो चेंज कर लिया है हमने दो से तीम मिनिट पकाया हमें इसके अंदर अद्रक लसन का पेस्ट डालूंगी और एक से दो मिनिट तक हम इसको भूनेंगे लसन को हमने भून लिया है अब मैं इसके अंदर टोमाटर शामिल करूंगी अब टोमाटर को हमने तब तक पकाने जब तक चिकन और टोमाटर का पानी अच्छे से कुश्क हो जए वक्पे वक्पेस हम इसके अंदर चम्मच सदाते जाएंगे और आप इसको फिर से कबर करते रखते हैं कर अफिर त 10 मिनिट हो चुके हैं अप देख सकते हैं के तो टोमाटर का पानी है वो आ हम्दोड़िला फुच्छड हो चुक है Lives अव container अज़्वोरव आफट के साण मैं एक निच्ट में अब शामिल करेंगे और नमक शामिल करेंगे अब मैं इसको अच्छे से भून दूँगी तकरीबन एक मिनुट यह देखें आप हमारी जो हरी मिच्चे और नमक वो अच्छे से हमने इसको भून लिया इसने घी छोड़ दिया अब हम इसके अंदर दही शामिल करेंगे यह दे दही को मैं अच्छे से फैंड लिया अब हम इसको तब-तक पकाएंगे जब तक पानी कोश्क ना हो जाए और साथ में ही मैं क्या करनी साबत हरी मिच्चे भी इसके अंदर शामिल कर गो तीन मिनिट तक हम इसको पकाएंगे जैसे दई का पानी कुश्क हो जाएगा तो फिर हम इसको मजीब ढून लें अब मैं इसके इंदर चमाच लाऊंगे और दुबारा कवर करके रख देंगे बिस्मिल्लार करें यह देखें विव्यवर्स अलंदलिल्ला जो अच्छे से खुश्क हो चुक है यह आप सक्रीम पर देख सकते हैं के दही का पानी अच्छे से खुश्क हो चुक है अब मजीब इसको में 1 मिनट भूणोंगी अब हम इसके अंदर काली मिट शामिल करेंगे जैसा कि आप देख सकते हैं कि जो हमारी डिश है यह आल्मोस्ट कम्प्लीट हो गी है हम बिल्कुल लास पर जाकर इसके अंदर काली मिट शामिल करें साथ में ही मैं थोड़ा सा धन्या एट करूंगी और बाकी की बच्ची भी हरी मिच माशालला हमारी डिश को बहुत ही खुपसूरस कलर आया है और ये टेस्ट में भी बहुत ही डलीशिस रवी है टमाटर का पानी दही का पानी बिल्कुल सुशक हो गया था और टमाटर भी अच्छे से इसके इंदर मिक्स हो गया है इसके साथ ही आग की हमारी डिश जो है वो पाक कर त्यार हो कीई है अब लास्ट पर हम लंबा लंबा जो इसमां अद्रक कट करके मैं शामिल करूएं जो मैंने आपको पहले नहीं बताया यहां में अद्रक भी डाल दिय्य से में लंबा कट करके थोड़ी सी में दुबारा से हरी मिच्चें जो हैं वो कटी भी एड करूंगी और थोड़ा सा हमिस के अंदर धनिया डालेंगे चले जी अब मैं चूला बांद करने लगी हूं यहां तक हमारी डिक जो है वो कंप्लीट होती है इसके साथ ही आज की हमारी ज स्पीक कैसी लगी ही लेकिन जाने से पहले हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक करना है इन्षाला फिल्द मेरी के साथ शिये करने और ज Flu ने हमारा चैनल सुस्क्राइब नी किया वो प्लीज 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 हमारा चैनल सुस्क्राइब करें ताकि आप मेरी वीडियोस को सबसे पहले देख सकें इंशाला फिर मुलाकात होगी थैंक्तु अल्ला पिस